हेलो एवरीवन, मैं हूं Taruna और मैं लाती हूं आपके लिए इंग्लिश लैंग्वेज से जुड़े हुए कुछ इंटरेस्टिंग videos. आप सोच रहे होंगे कि मैं ये सुई, धागा या कैंची लेकर आखिर कर क्या रही हूँ। मेरे भाई ने आज खेलते समय अपनी पैंट फाड़ ली, अब उसे ही रफू करने की कोशिश कर रही हूँ। वैसे थोड़ी बहुत सिलाई तो मुझे भी आती है, रफू करना आता है, तुरपई करना आता है, उसके अलावा मुझे सिलाई, कढ़ाई और बुनाई भी आती है। क्या आप जानते हैं रफू करना, तुरपई करना, सिलाई, कढ़ाई या बुनाई को इंग्लिश में क्या कहते हैं? अगर नहीं तो मेरे साथ ये वीडियो पूरा देखें, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आपको सिलाई से related vocabulary बताने जा रही हूँ। सिलाई करना या सिलाई, इसे इंग्लिश में कहा जाता है सॉ। वैसे तो स्पेलिंग होती है एस ई डब्ल्यू, पर प्रोनाउंस हम इसे करते हैं सॉ, स्यू नहीं। इसके अलावा कैंची, इसे कहा जाता है सीजर। धागा, इसे कहा जाता है थ्रेड, और ये जो हमारे पास सुई है इसे कहते हैं निडल। रफू करना, जब कपड़ा फट जाता है, छेद हो जाता है तो हम उसे सिलते हैं, रफू करते हैं। रफू करने को इंग्लिश में कहा जाता है darn, D A R N, darn. और तुरपाई करना, स्पेशली ब्लाउज़ में हम तुरपाई करते हैं ना, तो तुरपाई करना इसे कहा जाता है hem, H E M, hem. धागे को हम बोलते हैं थ्रेड, और सुई में धागा डालना इसे भी हम कहते हैं थ्रेड। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। ये तो हुई सिलाई की बात। बुनाई को इंग्लिश में क्या कहते हैं? बुनाई को इंग्लिश में बोलते हैं knit, K N I T, knit. और जो बुनाई करने की जो सुई होती है उसे कहते हैं निटिंग निडल। कढ़ाई, इसे कहा जाता है एम्ब्रॉयडरी, और कढ़ाई करना इसे कहा जाता है एम्ब्रॉयडर। जिस कपड़े की हम सिलाई करते हैं, जैसे सूट सिलना है हमें तो हमें उसका कपड़ा लेना होता है ना, तो उस कपड़े को हम क्लोथ नहीं बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं मटेरियल। और कुछ कपड़े बहुत पतले होते हैं तो उसके नीचे हम अस्तर लगाते हैं। अस्तर, इसे कहा जाता है लाइनिंग। अस्तर लगाना, इसे कहा जाता है लाइन। सबसे कॉमन चीज़ क्या होती है? बटन निकल जाता है या टूट जाता है। बटन निकलना, इसे कहा जाता है बटन कम ऑफ। और बटन लगाना, इसे कहा जाता है sew a button on something. Fall लगाना, साड़ी में नीचे फॉल लगाते हैं ना, तो उसे कहते हैं अटैच फॉल। पीको भी करते हैं, साड़ी के किनारे पर, स्पेशली पल्ले पर पीको किया जाता है, तो उसे कहा जाता है do pico edging. Pico की स्पेलिंग पर ध्यान दीजिएगा, P I C O T, पर इसे हम प्रोनाउंस करते हैं पिको, do pico edging. पर ये सब करेंगे कैसे? उसके लिए सिलाई मशीन तो होनी चाहिए ना। सिलाई मशीन को इंग्लिश में कहते हैं Sewing मशीन। दर्जी जो होता है ना, दर्जी को क्या कहते हैं इंग्लिश में? टेलर, और दर्जिन को seamstress. उनके पास नापने का फीता होता है। नापने के फीते को इंग्लिश में कहते हैं मेजरिंग टेप या फिर टेप मेज़र। एक सिलाई की किट होती है जिसमें हम सुई, धागा और सीज़र, कैंची, इसके अलावा बटन, फीता सब कुछ रखते हैं, तो उसे कहते हैं Sewing किट। चेन, इसे कहा जाता है जिप या जिपर। नाड़ा, इसे कहा जाता है ड्रॉ स्ट्रिंग। चरखी होती है ना, जो मशीन में लगाई जाती है जिसमें धागा लपेटा जाता है, उसे कहा जाता है रील या स्पूल। बटन को इंग्लिश में बटन ही कहा जाता है, और जो काज होता है जिसमें बटन घुसाया जाता है ना, काज भी बनाते हैं, उसे कहा जाता है बटन होल। दर्जी लोग अपनी उंगली में एक कवर जैसा पहनते हैं जिससे सुई बार-बार उनकी उंगली में चुभे नहीं, उसे हम कहते हैं थिम्पल। फंदा, इसे कहा जाता है लूप। और सीवन, जब एक कपड़े के ऊपर दूसरा कपड़ा रखते हैं और सिलाई करते हैं, मोटी सिलाई, तो वो ऊपर से दिखाई देती है, स्पेशली जीन्स वगैरह में आपने देखा होगा। तो सीवन को इंग्लिश में कहते हैं सीम। छोटे लड़कियों के फ्रॉक में स्पेशली नीचे की तरफ या स्लीव्स पर हम जालीदार कपड़ा लगाते हैं, उसे कहा जाता है लेस। सूती कपड़ा, इसे कहा जाता है कॉटन मटेरियल या कॉटन भी आप कह सकते हैं। रेशम का कपड़ा, इसे कहा जाता है सिल्क या सिल्क मटेरियल। बुनाई करने के लिए हमें ऊन की ज़रूरत होती है। ऊन को इंग्लिश में कहते हैं वुल, और जो कच्ची ऊन होती है ना, उसे कहा जाता है फ्लीस। आपको याद है हमारी दादी नानी ये सब पैबंदकारी करती थी, बहुत से पुराने पुराने कपड़ों को एक साथ जोड़कर बहुत रंग बिरंगे रंग के बैठने के बिछौने बनाती थी। तो वो पैबंदकारी को इंग्लिश में कहते हैं patchwork. करघे को इंग्लिश में कहते हैं loom. तो ये थे कुछ ऐसे वर्ड्स जो रिलेटेड हैं सिलाई से, यानी Sewing से।
आई होप आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा और आपके लिए इंटरेस्टिंग होने के साथ साथ इंफॉर्मेटिव भी होगा। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और शेयर भी ज़रूर करें। साथ में अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कीजिए। बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि तभी आपको हमारे अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन इमीडिएटली मिलेंगे। मैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ आऊँगी। Till then have a nice day, bye bye.